Good morning everybody. इससे पहले के लेक्चर में हम लोग मेल गैमेटोफाइट और फीमेल गैमेटोफाइट का स्ट्रक्चर पढ़ चुके हैं। अब मेल और फीमेल गैमेटोफाइट के स्ट्रक्चर के बाद नेक्स्ट टॉपिक आता है FERTILIZATION, निषेचन। यह पॉलन ग्रेन जो टू न्यूक्लिएट या थ्री न्यूक्लिएट स्टेज पर लिबरेट हुआ था, जिसने जर्मिनेट करके मेल गैमेटोफाइट बनाया, ये पॉलन ग्रेन जर्मिनेट करता है on the surface of stigma. Flower के रिप्रोडक्टिव पार्ट में फीमेल रिप्रोडक्टिव पार्ट पढ़ा है आपने, बेस पे सोयल एंड ओवरी होती है, एलोंगेटेड स्टाइल होता है और टर्मिनल रिसेप्टिव पॉइंट स्टिग्मा होता है। तो इस स्टिग्मा पर पहुंचने के बाद पॉलन ग्रेन जर्मिनेट करता है, पॉलन ट्यूब बाहर निकलती है जो पूरी स्टाइल से पास होती हुई ओवरी को पेनिट्रेट करती है, ओवरी में दाखिल होती है और ओवरी में दाखिल होने के बाद फाइनली ओव्यूल के अंदर दाखिल होती है। यह पॉलन ट्यूब ओव्यूल के अंदर नॉर्मली माइक्रोपाइल से इंटर करती है, माइक्रोपाइल से दाखिल होती है। जब पॉलन ट्यूब माइक्रोपाइल से दाखिल हो तो ये क्रिया कहलाती है पोरोगैमी। पोरोगैमी भी बहुत ज़्यादा पूछा गया, तो पोरोगैमी क्या हुआ? Entrance of pollen tube through micropyle. कभी-कभी यह पॉलन ट्यूब चलाजल एंड के थ्रू इंटर करती है। जब चलाजल एंड के थ्रू इंटर करती है तब वर्ड इस्तेमाल करते हैं चलाजोगैमी। कभी-कभी यह पॉलन ट्यूब इंटीग्यूमेंट के थ्रू इंटर करती है और जब इंटीग्यूमेंट के थ्रू इंटर करती है तब कहलाती है मीजोगैमी। पोरोगैमी सबसे ज़्यादा एडवांस है और मीजोगैमी सबसे ज़्यादा प्रिमिटिव फ्यूचर है। यह पॉलन ट्यूब तीन रास्ते से, चाहे वो माइक्रोपाइल से हो या चलाजल एंड से हो या इंटीग्यूमेंट से हो, इन तीनों रास्ते से इंटर होने के बाद एम्ब्रियोसैक के अंदर हमेशा माइक्रोपाइलर एंड से ही इंटर करती है in response to the chemical substance secreted by filiform apparatus of the synergid. यह पॉलन ट्यूब दोनों सिनर्जिड में से किसी एक सिनर्जिड के अंदर दाखिल हो जाती है, इसके टिप स्वेल करती है और रप्चर करती है, फट जाती है, जिसकी वजह से दोनों मेल गैमीट्स का लिबरेशन होता।
सिनर्जिड्स के अंदर दो डार्क कलर के बॉडीज होते हैं जिनका नाम दिया गया है एक्स बॉडीज। ये मेल गैमीट्स को रिसीव करते हैं। कुछ समय के बाद सिनर्जिड की वाल रप्चर कर जाती है और दोनों मेल गैमीट्स एम्ब्रियो सैक के अंदर फ्रीली मूव करते हैं with the help of microtubules. इन दोनों मेल गैमीट्स में से एक मेल गैमीट एक सेल की तरफ मूव करता है और फिर एक से फ्यूज करके डिप्लॉयड जाइगोट का फॉर्मेशन करता है। इस प्रोसेस को कहते हैं सिनगैमी। तो सिनगैमी भी बहुत पूछा गया। सिनगैमी क्या हुआ? Fusion of male gamete with egg. Syngamy को सबसे पहले ऑब्जर्व किया था स्ट्रासबर्गर ने। जो दूसरा मेल गैमीट है ये डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस या डिफिनेटिव न्यूक्लियस की तरफ मूव करता है और डिफिनेटिव न्यूक्लियस से फ्यूज करके ट्रिप्लॉयड ENDOSPERM न्यूक्लियस का फॉर्मेशन करता। इस प्रोसेस को कहते हैं ट्रिपल फ्यूजन। यानी ANGIOSPERM में FERTILIZATION दो बार हुआ, एक प्रोसेस का नाम है सिनगैमी और दूसरी प्रोसेस का नाम है ट्रिपल फ्यूजन। यही दोनों प्रोसेसेस मिलाकर कहलाती हैं डबल FERTILIZATION। डबल FERTILIZATION को सबसे पहले ऑब्जर्व किया था नवास्चिन ने और यह डबल FERTILIZATION कैरेक्टरिस्टिक फीचर है ANGIOSPERM का। ये तो जनरल अकाउंट है FERTILIZATION का। अब कुछ खास बातें भी हैं। अगर ऐसा पॉलन ट्यूब जिसके अंदर कंडीशन पॉलीस्पर्मी हो, यानी दो से ज़्यादा मेल गैमीट्स हो, ऐसा पॉलन ट्यूब एम्ब्रियो सैक के अंदर दाखिल हो, तब either egg is fertilized by more than one male gamete या एग का FERTILIZATION एक से ज़्यादा मेल गैमीट से हो या any other cell of embryo sac are fertilize, तो इस क्रिया को कहते हैं मल्टीपल फ्यूजन। कभी-कभी एक से ज़्यादा पॉलन ग्रेन के पॉलन ट्यूब एम्ब्रियो सैक के अंदर दाखिल होती है, तब egg is fertilized by male gamete of one pollen grain, egg का FERTILIZATION एक पॉलन ग्रेन के मेल गैमीट से हो और डिप्लॉयड सेकेंडरी न्यूक्लियस का FERTILIZATION दूसरे पॉलन ग्रेन के मेल गैमीट से हो, तब इस क्रिया को कहते हैं हेटेरो FERTILIZATION.
जाइगोट डेवलप करके एम्ब्रियो का फॉर्मेशन करता है और ENDOSPERM न्यूक्लियस डेवलप करके ENDOSPERM का फॉर्मेशन करता है। क्योंकि ENDOSPERM नरिशमेंट का काम करता है जो डेवलपिंग एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है, इसलिए एम्ब्रियो का डेवलपमेंट पहले शुरू हो जाता है। तो अब हम बात करेंगे ENDOSPERM की। ANGIOSPERM में ENDOSPERM पोस्ट FERTILIZATION स्ट्रक्चर है, यानी FERTILIZATION के बाद बनता है और इसका नेचर ट्रिप्लॉइड होता है। ये खास बात है, ANGIOSPERM का ENDOSPERM ट्रिप्लॉइड होता है जबकि जिम्नोस्पर्म का ENDOSPERM हेप्लॉइड होता है। यह ENDOSPERM तीन तरीके से डेवलप करता है, न्यूक्लियर टाइप, सेलुलर टाइप और हीलोबियल टाइप। न्यूक्लियर टाइप में ENDOSPERM के न्यूक्लियस का डिवीजन फ्री न्यूक्लियर होता, यानी बार-बार कैरियोकाइनेसिस होती है जिसकी वजह से मल्टी न्यूक्लिएट स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन होता। जब मल्टी न्यूक्लिएट स्ट्रक्चर का फॉर्मेशन हो जाता है तब इसके सेंटर में वैक्यूल डेवलप करता है जिसकी वजह से न्यूक्लियाई और साइटोप्लाज्म पेरीफेरी की तरफ चले जाते हैं। फाइनली वाल का फॉर्मेशन शुरू होता है और मल्टीसेलुलर ENDOSPERM डेवलप होता है। तो न्यूक्लियर इसलिए कहते हैं क्योंकि ENDOSPERM के न्यूक्लियस का डिवीजन फ्री न्यूक्लियर होता। दूसरा टाइप कहलाता सेलुलर टाइप, नाम ही इंडिकेट कर रहा सेलुलर। सेलुलर टाइप में हर डिवीजन के बाद वाल का फॉर्मेशन हो जाता है जिसकी वजह से मल्टीसेलुलर ENDOSPERM फाइनली डेवलप करता है। यानी जैसे ही कैरियोकाइनेसिस होती है फौरन ही साइटोकाइनेसिस भी होती। तीसरे टाइप का डेवलपमेंट कहलाता है हीलोबियल टाइप। हीलियोबियल टाइप जो है एग्जाम में पूछा गया है, ये इंटरमीडिएट स्टेज है, बीच की स्टेज है। किसके किसके, ये थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है। एक दो टेस्ट पेपर लिखे गए हैं जो मार्केट में मिलते हैं, उसमें गलत वाली डिफिनीशन लिखी हुई है। इंटरमीडिएट स्टेज है between cellular and nuclear, between nuclear and cellular नहीं, बिटवीन सेलुलर एंड न्यूक्लियर। ये उसी तरीके का कंफ्यूजिंग है जैसे फर्स्ट सेमेस्टर में पढ़ा था pyrenoids, protein bodies surrounded by starch sheath या starch bodies surrounded by protein sheath, वैसे ही ये भी इंटरमीडिएट स्टेज है सेलुलर और न्यूक्लियर की। इसको और क्लियर डायग्राम से कर लीजिए। पहले ही डिवीजन के बाद वाल का फॉर्मेशन हो जाता, यानी सेलुलर वाला कैरेक्टर आ जाता। जब दोनों सेल्स बन जाती हैं तब दोनों ही सेल्स में फ्री न्यूक्लियर डिवीजन होता है, जिसकी वजह से दोनों सेल्स मल्टी न्यूक्लिएट हो जाते। अब इसके बाद न्यूक्लियर टाइप वाला सारा कैरेक्टर रहता है कि दोनों सेल्स के बीच में वैक्यूल डेवलप करता है, न्यूक्लियाई और साइटोप्लाज्म पेरीफेरी की तरफ चले जाते हैं, वाल का फॉर्मेशन होता है और मल्टी सेलुलर ENDOSPERM डेवलप करता है। अब ये ENDOSPERM चाहे न्यूक्लियर टाइप से डेवलप हो, सेलुलर टाइप से डेवलप हो या हीलोबियल टाइप से डेवलप हो, इस ENDOSPERM के अंदर रिजर्व फूड की quantity like carbohydrate, fats, proteins बहुत ज़्यादा होती है। अगर ये ENDOSPERM डेवलपिंग एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है तो एम्ब्रियो के डेवलपमेंट में यूज्ड अप हो जाता है, इस्तेमाल हो जाता। जब एम्ब्रियो के डेवलपमेंट में इस्तेमाल हो जाता है तब सीड के अंदर परसिस्ट नहीं करता है, मौजूद नहीं रहता। ऐसे सारे सीड्स कहलाते हैं एक्स एल्ब्यूमिनस या नॉन एंडोस्पर्मिक। अगर ये ENDOSPERM डेवलपिंग सीडलिंग को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है तो इसका मतलब ही होता है कि ये सीड में मौजूद है, और जब सीड में मौजूद है तब कहलाता है एल्ब्यूमिनस या एंडोस्पर्मिक सीड। एग्जाम्पल की कोई इंपॉर्टेंस नहीं है क्योंकि दो ही तरीके के सीड होंगे, या एंडोस्पर्मिक होंगे या नॉन एंडोस्पर्मिक होंगे। तो किसी किताब में कोई एग्जाम्पल लिखी होगी, किसी किताब में कोई एग्जाम्पल लिखी होगी। कभी-कभी ये ENDOSPERM अर्ली स्टेज में डिजेनरेट कर जाता है, डिसइंटीग्रेट कर जाता है। ऐसे केसेस में न्यूसिलस परसिस्ट करता है एज ए न्यूट्रिटिव लेयर। जब सीड के अंदर न्यूसिलस परसिस्ट करता है एज ए न्यूट्रिटिव लेयर तब उसको कहते हैं पेरीस्पर्म, और ऐसे सारे सीड्स कहलाते हैं पेरीस्पर्मिक। कभी-कभी यही न्यूसिलस परसिस्ट करता है एज ए न्यूट्रिटिव लेयर सिर्फ चलाजल एंड की तरफ, इसका नाम दिया गया चलाजोस्पर्म। कुछ प्लांट्स में ENDOSPERM के सरफेस अनइवन होती है, रफ होती है। ऐसे ENDOSPERM का नाम दिया गया रूमिनेट ENDOSPERM.
ग्रेमिनी फैमिली में जिसका नाम पोएसी है, यानी ग्रास वाली फैमिली जिसमें सीरियल्स होते हैं, इन सीरियल्स में एक या दो पेरिफेरल लेयर ENDOSPERM की स्पेशलाइज्ड हो जाती है और इसके अंदर एल्यूरॉन ग्रेन्स पाए जाते हैं। इन लेयर्स का नाम दिया गया एल्यूरॉन लेयर्स। अगर पॉलन ग्रेन का इफेक्ट, असर ENDOSPERM के कैरेक्टर पर पड़ता है तो इसका नाम दिया गया जीनिया। और अगर पॉलन ग्रेन का इफेक्ट ENDOSPERM के अलावा किसी सोमैटिक सेल पर पड़ जाए आउटसाइड the ENDOSPERM, तो इस क्रिया का नाम दिया गया मेटाजीनिया। तो दो टर्म है, जीनिया और metaxenia. Effect of pollen grains on the characters of ENDOSPERM कहलाया जीनिया और आउटसाइड the ENDOSPERM कहलाता है मेटाजीनिया। ENDOSPERM में क्रोमोसोम का नंबर निकालने का बहुत ही आसान सा फार्मूला होता है। जितना भी क्रोमोसोम का नंबर फीमेल पेरेंट के सोमैटिक सेल में दिया हो एज सच, उसमें मेल गैमीट के नंबर को ऐड कर देते हैं, वही ENDOSPERM के क्रोमोसोम का नंबर होता। Thank you.